डेट आज 23 फरवरी 2023। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है Angel tax. ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री इकोनॉमी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस साल के बजट का पार्ट था ये, क्योंकि फाइनेंशियल बिल जो बजट का पार्ट होता है फाइनेंशियल बिल, उसमें इसके बारे में डिस्कस किया गया, उसमें कुछ चेंजेस किए गए Angel tax में, इसलिए ये न्यूज में था। देखो 2018 का जब बजट पेश हुआ था तो उसमें कैपिटल गेन टैक्स और DDT dividend distribution tax introduce किए थे गवर्नमेंट ने बजट में। तो उस साल यूपीएससी ने मेंस में क्वेश्चन पूछ लिया था, तो इसलिए ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। अभी रिसेंटली न्यूज में इसीलिए एक तो बजट में फाइनेंशियल बिल में इसके लिए प्रोविजन है, यानी कि इसमें कुछ चेंजेस किए गए, बदलाव किए गए। और सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल हैं, उन्होंने कहा कि जो स्टार्टअप कंपनियाँ हैं उनको Angel tax की प्रोविजन से कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। स्टार्टअप क्या होती है, स्टार्टअप के बारे में लास्ट में डिटेल से समझेंगे, अभी इतना जान लो। ऐसी कंपनी जो नई कंपनी खुली है उन्हें 10 साल तक गवर्नमेंट स्टार्टअप कंपनी का दर्जा देती है कि ये स्टार्टअप है, नई कंपनी खुली है, और जिनका टर्नओवर 100 करोड़ से नीचे है। तो इनके बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। पहले Angel tax के बारे में जानेंगे। फाइनेंशियल बिल जो 2023 का था उसमें चेंजेस किए गए Angel tax के बारे में। इसमें देखो पहले क्या है, जो फॉरेन फंड हैं और नॉन रेजिडेंट इन्वेस्टर हैं, इनको एग्जेम्पशन मिली हुई थी, छूट मिली हुई थी कि इनको टैक्स नहीं देना पड़ेगा, यानी कि Angel tax नहीं देना पड़ेगा। लेकिन अब जब बदलाव कर दिए इस फाइनेंशियल बिल में Angel tax से रिलेटेड, तो इनको Angel tax भरना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। और Angel tax कितना देना पड़ेगा, किस पे लगता है, ये देखो कैपिटल रेज्ड, कोई भी कंपनी स्टार्टअप कंपनी है उसने शेयर मार्केट में जारी की है, और ये शेयर जारी करने के बाद पैसा आएगा स्टार्टअप कंपनी के पास, क्योंकि इन्वेस्टर खरीदेंगे। जैसे कोई भी लोग है, आप हम जैसे लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, शेयर खरीदते हैं किसी कंपनी का। अब शेयर खरीदेंगे, हमें पैसा देना पड़ेगा। मान लो सौ रुपये के एक शेयर है, हम सौ रुपये देंगे, बहुत सारे लोगों ने खरीदा होगा, स्टार्टअप के पास आएगा पैसा, यानी कि कैपिटल जो रेज्ड किया मार्केट से, और fair value of securities sold, यानी कि जो मार्केट में जब शेयर जारी किया होगा कि कुछ वैल्यू होगी उस शेयर की, मान लो सौ रुपये थी एक शेयर की, अब ये सिक्योरिटी जो बेची गई लेकिन इसका डिमांड की वजह से मार्केट में रेट बढ़ गया, अब जो ये डिफरेंस था उस पर ये टैक्स लगता है, Angel tax. आगे डिटेल में समझते हैं इसको। देखो कोई भी अनलिस्टेड कंपनी है, अनलिस्टेड कंपनी का मतलब है स्टॉक मार्केट में वो लिस्टेड नहीं है, स्टॉक मार्केट में रजिस्टर नहीं है। कोई भी अनलिस्टेड कंपनी है वो शेयर इशू करती है, और शेयर इशू करने के बाद इंडियन इन्वेस्टर से पैसा वो इकट्ठा करती है, कैपिटल रेज करती है। कोई भी इंडियन इन्वेस्टर, कोई भी साधारण आदमी खरीदते हैं, मान लो किसी एप्लीकेशन से, जैसे ग्रो ऐप है या ज़ेरोधा है, एंजल वन ऐप है, बहुत सारी एप्लीकेशन है जिनके ज़रिए शेयर बॉन्ड खरीदे जा सकते हैं किसी भी कंपनी के या गवर्नमेंट के। तो इंडियन इन्वेस्टर से जो भी वो पैसा इकट्ठा करती है, अब जैसे मान लो कोई कंपनी ने शेयर जारी किया, अब इसकी वैल्यू अभी सौ रुपये रखी इसने, लेकिन हुआ क्या, मार्केट में इसके शेयर की डिमांड इंक्रीज हो गई और डिमांड इंक्रीज होने की वजह से इसके जो शेयर का दाम है बहुत ज़्यादा बढ़ गया। मान लो इसका ढाई सौ रुपये हो गया, मतलब हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा, डेढ़ सौ परसेंट ज़्यादा इंक्रीज हो गया इसका प्राइस, तो ढाई सौ रुपये हो गया। अब ये डेढ़ सौ रुपये जो ज़्यादा हुआ है, अब इस पैसे पे, इस पैसे पे जो टैक्स लगेगा वही है Angel tax. समझ आ गया होगा आपको। कुछ इस तरह का, जैसे विंडफॉल टैक्स है ना, कई बार हमने डिस्कस किया विंडफॉल टैक्स। विंडफॉल टैक्स क्या होता है, ये भी कई बार न्यूज में रहा था। <coughs> सॉरी, विंडफॉल टैक्स होता है, देखो जब किसी कंपनी का प्रॉफिट अनएक्सपेक्टेडली इंक्रीज हो जाए, जैसे अभी गवर्नमेंट ने ऑयल कंपनी पे विंडफॉल टैक्स लगाया था। जैसे मान लो प्रोडक्शन कॉस्ट तो सौ रुपये थी किसी कंपनी की, मतलब लागत आ रही है किसी प्रोडक्ट को, उत्पाद को बनाने में सौ रुपये, उसने इसका प्राइस रखा डेढ़ सौ रुपये, मार्केट में डेढ़ सौ रुपये में बेच रही थी, लेकिन इस, इस प्रोडक्ट की मार्केट में डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई, कस्टमर बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं और ज़्यादा मांग रहे हैं, बहुत ज़्यादा सेल हो रही है, जिसकी वजह से मार्केट में डिमांड की वजह से इसकी जो वैल्यू है वो ज़्यादा इंक्रीज हो गई प्राइस, मान लो ढाई सौ तीन सौ रुपये हो गया। अब ऑटोमेटिकली प्रोडक्शन कॉस्ट तो सौ ही रुपये, लेकिन प्राइस इसका तीन सौ रुपये हो गया, यानी कि दो सौ रुपये मुनाफा कमा रहा है, और जब कंपनी कमा रही थी सिर्फ पचास रुपये, तो अब ये दो सौ रुपये ज़्यादा कमा रहा है ना, इस ज़्यादा प्रॉफिट पे टैक्स लगाती है गवर्नमेंट, तो वो हो गया विंडफॉल टैक्स। ऐसा ही कुछ ये हो गया Angel tax, यानी कि जब शेयर का प्राइस ज़्यादा बढ़ जाता है, मार्केट वैल्यू से ज़्यादा बढ़ जाता है, फेयर मार्केट वैल्यू से, तो फिर उस पर टैक्स देना पड़ता है, उसे बोलते हैं Angel tax. <clears throat> तो ये एक्सेस फंड जो रेज क्या होता है फेयर वैल्यू से, उस इनकम पे ये लगता है टैक्स, और इसकी जो प्रोविजन है इनकम टैक्स एक्ट है 1961 का, इसके section 56 clause 2 sub clause 7 B में दिया हुआ है इसके बारे में। यहीं से पावर गवर्नमेंट लेती है, ड्राइव करती है Angel tax लगाने के लिए। सबसे पहले 2012 में ये इंट्रोड्यूस किया था, इसलिए इंट्रोड्यूस किया था ये कि शेयर की वैल्यू की वजह से, शेयर की वैल्यू जो बढ़ी है वो टैक्स, जो शेयर की वैल्यू बढ़ी है और वो इनकम जो आई है कंपनी के पास, ऐसा ना हो उसकी मनी लॉन्ड्रिंग की जाए, ब्लैक मनी सर्कुलेशन हो। तो ब्लैक मनी क्या होता है, मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है, इसके बारे में डिटेल में आप इकोनॉमी की प्लेलिस्ट में आपको लेक्चर मिल जाएगा, वहाँ पे देख सकते हो।
यूपीएससी ने कितनी बार पिछले 10 साल के पेपर उठा के देखोगे, पाँच से छः बार क्वेश्चन पूछा है मेंस में, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं देखा तो वहाँ से देखो डिटेल में क्या होती है black money, black money circulation कैसे होता है, मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है, सारा डिटेल में मिलेगा। शॉर्टकट में बता देता हूँ मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है। ब्लैक मनी को वाइट करने का प्रोसेस ही बोलते हैं मनी लॉन्ड्रिंग, यानी कि काला धन को वाइट करना। जो अवैध धन है, अवैध संपत्ति है, उसको एक तरह से लीगल प्रोसेस में ला दिया कुछ भी करके, उसे बोलते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। तो मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए 2012 में ये Angel tax लाया गया था। और कितना लगाया जाता है? 30.9% रेट से लगाया जाता है उस इन्वेस्टमेंट पे जो फेयर मार्केट वैल्यू से ज़्यादा बढ़ी है। जैसे सौ रुपये प्राइस रखा था शेयर का, लेकिन उसकी वैल्यू बढ़ गई ढाई सौ रुपये। अब ये ढाई सौ रुपये जो डेढ़ सौ रुपये बढ़ी है, इस पे जो टैक्स लगेगा वो Angel tax. 2019 में देखो गवर्नमेंट ने कुछ एग्जेम्पशन दिया है, दिया था कुछ स्टार्टअप को, कुछ ऐसी स्टार्टअप कुछ सर्टेन कंडीशन को फुलफिल करती हैं, उन स्टार्टअप को, उन कंपनियों को एग्जेम्पशन दी थी, छूट दी थी Angel tax पे कि उन पे Angel tax नहीं लगाया जाएगा। और कौन-कौन सी ऐसी स्टार्टअप थी, क्या कंडीशन थी? देखो पहला इसमें यह था कि ऐसी स्टार्टअप जो डीपीआईआईटी डिपार्टमेंट है, ये एक ministry of commerce and industry के अंदर, department for promotion of industry and internal trade, इस डिपार्टमेंट ने अगर किसी स्टार्टअप को रिकॉग्नाइज किया है कि ये स्टार्टअप एलिजिबल है Angel tax से एग्जेम्पशन के लिए, छूट के लिए, तो उस स्टार्टअप पे Angel tax नहीं लगाया जाएगा। दूसरी कंडीशन ये थी कि अगर मान लो उसकी एग्रीगेट अमाउंट, मतलब उसका एवरेज जो अमाउंट, यानी कि जो पैसा इकट्ठा कर रही है शेयर के जरिए, पेड अप शेयर कैपिटल है। पेड अप शेयर कैपिटल का मतलब है जो मार्केट में शेयर जारी करके और जो उस कंपनी के पास पैसा आ रहा है, या फिर शेयर प्रीमियम के जरिए आ रहा है। शेयर प्रीमियम भी वही हो गया जो एक्स्ट्रा वैल्यू बढ़ी है, यानी कि वो अमाउंट जो मार्केट वैल्यू से ज़्यादा अमाउंट बढ़ा है और उसके पास जो पैसा आया है वो हो गया शेयर प्रीमियम, यानी टोटल जो एग्रीगेट अमाउंट आया है अगर किसी स्टार्टअप के पास और वो 25 करोड़ से ज़्यादा नहीं है तो उस पर Angel tax नहीं लगाया जाएगा। 25 करोड़ से नीचे है तो एंजल, एंजल, Angel tax नहीं लगाया जाएगा, अगर उससे ऊपर है तो फिर लगाया जाएगा Angel tax. और ये अमाउंट में देखो ये भी था, इसमें मनी जो नॉन रेजिडेंट इंडियन से रेज की गई है वो भी इसमें इंक्लूड नहीं होती, यानी कि किसी स्टार्टअप ने शेयर जारी किया और एनआरआई ने खरीद लिए, नॉन रेजिडेंट इंडियन, ये जानते हो क्या होते हैं एनआरआई, यानी कि जो इंडिया के सिटीजन ही हैं लेकिन बाहर रहते हैं किसी वजह से, मान लो पढ़ने के लिए गए हैं बाहर विदेश में, या जॉब के लिए गए हैं, या घूमने के लिए गए हैं, हमारी कंट्री से 180 दिन से ज़्यादा बाहर रहते हैं, उन्हें बोल देते हैं एनआरआई। तो किसी एनआरआई ने कोई इन्वेस्टमेंट की है यहाँ पे स्टार्टअप कंपनी में, उससे पैसा रेज किया स्टार्टअप ने, उस पर भी ये नहीं लगता है, ये इंक्लूड नहीं है। वेंचर कैपिटल फर्म भी इंक्लूड नहीं है। वेंचर कैपिटल फर्म क्या है?
देखो ऐसी कंपनियाँ होती हैं वेंचर कैपिटल फर्म्स जो नई नई कंपनियों को सहायता करती हैं, या ऐसे इंस्टीट्यूट, ऐसे इंस्टीट्यूशन, ऐसे इंस्टीट्यूट हो गए वेंचर कैपिटल फर्म जो स्टार्टअप कंपनियों को एक तरह से हेल्प देते हैं कि आप अपना बिजनेस चलाओ, तो उन्हें बोलते हैं वेंचर कैपिटल फर्म। तो इनसे जो पैसा मिला है, मनी रेज किया किसी स्टार्टअप ने, तो उन पे भी नहीं लगेगा ये Angel tax. और कुछ स्पेसिफाइड कंपनी होती है उन पे भी नहीं लगता है। नेक्स्ट इसमें यह है कि जो एंजल इन्वेस्टर होते हैं, एंजल इन्वेस्टर का मतलब जो शेयर खरीद रहे हैं ये, जिन पे Angel tax लग रहा है, तो ऐसे एंजल इन्वेस्टर जिनका अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट की फेयर मार्केट वैल्यू से एक्सीड कर रहा है, लेकिन उन्हें 100% टैक्स एग्जम्पशन दी जाती है अगर उनकी इन्वेस्टमेंट जो है उनका नेटवर्थ 2 करोड़ से कम है। 2 करोड़ यानी कि 2 करोड़ तक होना चाहिए, 2 करोड़ से कम नहीं, 2 करोड़ तक होना चाहिए। लेकिन उनकी जो इनकम है पिछले तीन साल में, पिछले तीन साल में उनकी इनकम 25 लाख से ज़्यादा है। ध्यान से सुनो इस बात को, ऐसा एंजल इन्वेस्टर जो इन्वेस्टमेंट करता है 2 करोड़ तक नेटवर्थ, नेटवर्थ का मतलब हो गया कि उनका टोटल असेट में से, टोटल असेट में से जो टोटल संपत्ति है उसमें से अगर लायबिलिटी निकाल दें, लायबिलिटी का मतलब हो गया डेट, कर्ज निकाल दें, तो टोटल संपत्ति उसका है जो नेटवर्थ है 2 करोड़ है किसी इन्वेस्टर का, और उस और उसकी इनकम पिछले 3 साल में, 3 फिस्कल ईयर में, फिस्कल ईयर का मतलब हो गया फिस्कल ईयर इंडिया का काउंट होता है एक मार्च से लेके, सॉरी एक अप्रैल से लेके 30 मार्च तक। जैसे इस साल के फिस्कल ईयर की बात करेंगे 2023 की, तो आएगा आपका 1 अप्रैल 2023 से लेके 30 मार्च 2024 तक। तो पिछले 3 फिक्स फिस्कल ईयर में 25 लाख से ज़्यादा इनकम नहीं होनी चाहिए और 2 करोड़ उसका कम से कम नेटवर्थ होना चाहिए, तब उसकी जो इनकम है, ये अमाउंट है इन्वेस्टमेंट का, उस पर 100% टैक्स एग्जम्पशन दी जाती है, उस पर टैक्स नहीं लगता उस इनकम पे। अब जानते हैं स्टार्टअप का क्राइटेरिया क्या होता है, किसी कंपनी को स्टार्टअप कब बोलते हैं। देखो स्टार्टअप कोई भी कंपनी हो सकती है, कोई भी private limited company, companies act में रजिस्टर होती है, कंपनीज एक्ट हमारा 2013 का, उसमें रजिस्टर होती है। तो कोई भी प्राइवेट, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है या कोई पार्टनरशिप कंपनी है या लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप है, तो उसको स्टार्टअप डिक्लेयर कर सकते हैं, लेकिन उसका जो टर्नओवर है वो 100 करोड़ से नीचे होना चाहिए इंडियन रुपीज में। टर्नओवर तो जानते हो आप क्या होता है टर्नओवर। देखो कोई कंपनी प्रोडक्ट बनाती है और जितना टोटल सेल करती है एक साल में, एक साल में जितनी टोटल सेल कर रही है, तो टोटल सेल की वैल्यू है जो, मान लो ये कंपनी 1000 पेन बनाती है, 1000 पेन की वैल्यू 10 रुपये एक पेन की, तो ये टोटल कितना हो गया 10,000 रुपये टोटल सेलिंग। तो ये हो गया इसका टोटल टर्नओवर एक साल का, जितना एक साल में उसने बेचा 10,000 रुपये के सेल, सेल किए, वो टर्नओवर हो गया। तो ये टर्नओवर तो टोटल टर्नओवर हो गया टेन करोड़ से कम होना चाहिए। पिछले फिस्कल ईयर का देखते हैं, प्रीवियस फिस्कल ईयर का, यानी कि पिछले एक साल का उसका टर्नओवर हंड्रेड करोड़ से नीचे तो स्टार्टअप डिक्लेयर कर देंगे और स्टार्टअप कंपनी सिर्फ दस साल के लिए ही रहती हैं, दस साल तक ही। और इस टाइम पे स्टार्टअप को ये भी करना पड़ता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इनोवेशन करे, इनोवेशन लेके आए, अपने जो प्रोडक्ट है उनमें थोड़ा इम्प्रूवमेंट करे, सर्विस में इम्प्रूवमेंट करे, प्रोसेसेस में इम्प्रूवमेंट करे और ऐसे स्टेप ले जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो, ज़्यादा से ज़्यादा वेल्थ क्रिएट हो, इस तरह के स्टेप भी ले वो स्टार्टअप कंपनी। और ऐसा नहीं है, देखो जैसे मान लो कोई बड़ी कंपनी है, जैसे मान लो रिलायंस कंपनी है, अब रिलायंस कंपनी में से दूसरी कंपनी स्प्लिट हो जाए, दूसरी कंपनी बन जाए इसी में से अलग होके, तो इस कंपनी को जो अलग हुई है या पहली कंपनी है, इनमें से किसी को भी स्टार्टअप डिक्लेयर नहीं कर सकते। नई कंपनी होनी चाहिए, यानी कि एग्जिस्टिंग जो बिजनेस है अगर उसमें कोई रिकंस्ट्रक्शन हो रहा है या स्प्लिट हो रही है, अलग हो रही है, तो उस तरह से उसको स्टार्टअप नहीं बोला जा सकता। तो ये भी याद रखना आपको। नेक्स्ट टॉपिक है मुलेठी। मुलेठी देखो, ये जो देख रहे हो आप इमेज में, ये है मुलेठी। ये खाने के काम भी आती है, बहुत सारी दवाई में भी काम आती है। ये प्रीलिम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अभी न्यूज़ में इसलिए हिमाचल प्रदेश जो है उसने ये प्लान बनाया है कि हम इसका कॉमर्शियल कल्टीवेशन करेंगे। कॉमर्शियल कल्टीवेशन का मतलब होता है कि देखो, एक तो होता है डोमेस्टिक कल्टीवेशन, यानी कि कैश क्रॉपिंग करना, एक कैश क्रॉपिंग या एक तरह से आपका फूड क्रॉपिंग। फूड क्रॉपिंग का मतलब कि आप कोई फसल इतना उगा रहे हो कि सिर्फ अपने घर के खाने के लिए ही यूज कर पा रहे हो। कैश कैश क्रॉपिंग मतलब हो गया कि उसे मार्केट में बेच भी रहे हो। तो यही कॉमर्शियल कल्टीवेशन हो गया कि आप इसका आगे किसी और स्टेट में भी बेचोगे, बाहर भी एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो ये हो गया कॉमर्शियल कल्टीवेशन। तो ये मुलेठी को बोलते हैं, लीकोराइस भी बोलते हैं, लीकोराइस इंग्लिश में, या मुलेठी हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश में भी मुलेठी लिखा जाता है। तो इंडिया में ऐसा फर्स्ट स्टेट बन गया हिमाचल प्रदेश जिसने ऑर्गेनाइज्ड कल्टीवेशन स्टार्ट किया मुलेठी का। तो मुलेठी के बारे में डिटेल से जानेंगे हम। मुलेठी को कॉमनली लीकोराइस के नाम से जानते हैं और एक स्वीट टेस्टिंग पेरिनियल श्रब है। श्रब का मतलब होता है झाड़ियाँ, झाड़ियाँ होती हैं, झाड़ियों में लगती है, उसकी लकड़ी को यूज किया जाता है। ये खाने पीने के लिए भी यूज किया जाता है। बहुत सारे जैसे पान खाते हैं, मुलेठी वाला पान आता है, इस तरह की डिश में भी यूज किया जाता है। बहुत सारे इसके और भी जैसे तम्बाकू वगैरह में देखेंगे और कहाँ कहाँ पे यूज होता है इसका। इसका स्वीट टेस्ट होता है, थोड़ा मीठा होता है ये स्वाद में। और ये पेरेनियल श्रब है। पेरेनियल का मतलब होता है बारहमासी, जो कोई चीज़ सालों साल होती हो, सदाबहार। तो ये श्रब, श्रब का मतलब झाड़ी ऐसी है, सालों साल उगती है, ये सालों साल उगती है। और इसका साइंटिफिक नाम है ये ग्लाइसिरिजा ग्लेब्रा। और इसकी जो जड़ें होती हैं वो भी स्वीट होती हैं, स्वाद होती हैं, क्योंकि इनमें ये ग्लिसाइरिजिन होता है, ये केमिकल। और ये जो सुक्रोज होता है ना, सुक्रोज, ये मीठा होता है सुक्रोज।
तो इस सुक्रोज से भी 50 गुना ज़्यादा मीठा होता है, स्वीट होता है। ये ग्लिसरीजिन, ये ग्लिसाइरिजिन होता है जो केमिकल इसमें मुलेठी में। ट्रेडिशनली देखो इसे आयुर्वेदा में मेडिसिन की तरह यूज किया जाता था और आयुर्वेदा में इसको, आयुर्वेद में वैसे देखो अंग्रेज़ लोग आयुर्वेदा बोलते हैं और इंग्लिश में इसको ए लगा के बोलते हैं, लेकिन देखो नाम कोई प्रोनाउंसिएशन चेंज नहीं हो सकता ना। हिंदी में अगर कोई आयुर्वेद है तो उसे इंग्लिश में ऐसी थोड़ी नहीं है आयुर्वेदा बोलेंगे। जैसे मान लो आपका नाम क्या है, प्रकाश है, तो आपको ऐसा थोड़ी नहीं है इंग्लिश में बोलेंगे प्रकाशा, है कि नहीं? नाम तो नाम ही रहता, नाम थोड़ी ना चेंज हो जाता है। जैसे दिल्ली है, दिल्ली का नाम इंग्लिश में ऐसा थोड़ी नहीं अलग हो जाएगा, दिल्ली बोल देते हैं, लेकिन ये तो एक एक्सेप्शन केस है। चलो दिल्ली हिंदी में बोल देते हैं, दिल्ली इंग्लिश में लिख, क्योंकि इसकी स्पेलिंग लिखी जाती है इस तरह से, लेकिन नाम तो नाम ही रहता है। तो कहने का मतलब यही है कि आयुर्वेद है जो, इसमें मेडिसिन की तरह यूज की जाती थी और आयुर्वेद में इसको मुलेठी को बोलते थे यष्टि मधु बोलते थे क्या, अब भी आयुर्वेद में बोलते हैं यष्टि मधु। तो ये रेजुविनेशन के लिए यूज किया जाता था। रेजुविनेशन मतलब रिकवर, किसी बीमारी से, डिसीज से रिकवर। कहाँ कहाँ पे यूज होता है इसका? हर्बल मेडिसिन में यूज होता है मुलेठी का, नेचुरल स्वीटनेस की तरह। ट्रेडिशनल मेडिसिन में भी यूज होता है, जैसे चेस्ट या लंग डिसीज होती हैं, लंग फेफड़ों में जो बीमारियाँ, फेफड़ों की बीमारियाँ होती हैं उसमें भी यूज किया जाता है। कैंडीज़ में फ्लेवर देने के लिए, स्वाद देने के लिए इसको यूज किया जाता है। तंबाकू में, टबैको में यूज किया जाता है। एल्कोहल में स्वीट बनाने के लिए, एल्कोहल को मीठा बनाने के लिए, शराब को मीठा बनाने के लिए उसमें यूज होता है। आर्टिफिशियल और नेचुरल, नेचुरल स्वीटनर की तरह यूज किया जाता है इसको। बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं इसके, बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे एंटीवायरल प्रॉपर्टी है इसमें, वायरस को ये किल करता है। एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है, अगर बॉडी में जलन होती है तो उसको ठीक करता है। एंटीऑक्सीडेंट है ये, एंटीबैक्टीरियल है, बैक्टीरिया को भी मारता है। एंटीऑक्सीडेंट है, यानी कि एज जो ऐसे ऑक्सीडेंट होते हैं हमारी बॉडी में बनते हैं, बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं, उनको भी ये डिटॉक्स करता है बॉडी में से। हमारी बॉडी की इम्यूनिटी को भी ये इंक्रीज करता है और बॉडी में ये मैक्रोफेज और लिम्फोसाइट क्रिएट करता है, प्रोडक्शन करता है। ये मैक्रोफेज और lymphocyte white blood, white blood cell के ही पार्ट हैं। वाइट ब्लड सेल को लिम्फोसाइट के नाम से भी जानते हैं और मैक्रोफेज या लिम्फोसाइट वाइट ब्लड सेल के ही पार्ट हैं। आपको पता ही होगा ब्लड के तीन पार्ट हैं हमारी बॉडी के मेजरली, वाइट ब्लड सेल और रेड ब्लड सेल और प्लेटलेट्स हमारी ब्लड में पाए जाते हैं। उनमें से वाइट ब्लड सेल को लिम्फोसाइट भी कहते हैं, या लिम्फोसाइट वाइट ब्लड सेल का ही पार्ट है, और मैक्रोफेज भी। तो ये भी प्रोड्यूस होते हैं मुलेठी खाने से। मुलेठी देखो अस्थमा में भी यूज की जाती है, किसी को अस्थमा की बीमारी है, कफ की खांसी है उसमें यूज होता है, कोल्ड ठंड लग गई है, जुकाम हो रहा है उसमें यूज किया जाता है ये खाने के लिए। इसलिए बहुत सारे जो पान खाते हैं लोग, मुलेठी वाला पान खाते हैं जब उन्हें खांसी या जुकाम होता है।
सोर थ्रोट है, गला कट रहा है किसको, उसी में यूज होता है। और बहुत सारी रेस्पिरेटरी एलिमेंट्स हैं, एलिमेंट्स मतलब डिसीज बीमारी है, उनमें यूज किया जाता है जो सांस से रिलेटेड बीमारी है। और इसमें देखो फ्लेवेनॉइड भी होता है, और फ्लेवेनॉइड वेट लॉस में काम करता है, यानी कि बॉडी से फैट को रिड्यूस करता है, चर्बी को घटाता है ये मुलेठी। और डाइजेस्टिव सिस्टम को भी ये इम्प्रूव करता है, जो हमारी पाचन क्रिया उसको भी इम्प्रूव करता है। जो इंटेस्टाइन है आते हैं उनमें से एसिडिक लेवल को रिड्यूस करता है, कम करता है, और हमारी बॉडी को डिटॉक्स करता है, सफाई करता है बॉडी की। इतने सारे बेनिफिट है मुलेठी के। डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ पे, कहाँ कहाँ पे किस इन्वायरमेंट में होता है, देखो ये सब ट्रॉपिकल और वार्म टेम्परेट रीजन में होता है। ये तो आपको पता ही है कहाँ कहाँ होते हैं सब ट्रॉपिकल वार्म और वार्म टेम्परेट रीजन। ये देखो आप देख रहे हो ये अर्थ है, ये भूमध्य रेखा है, जिसे इंग्लिश में इक्वेटर बोलते हैं, जीरो डिग्री इक्वेटर भूमध्य रेखा। इसके ट्वेंटी थ्री एंड हाफ, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में और साउथ में जाओगे आप तो ये वाला एरिया ट्रॉपिकल एरिया हो गया। इससे दोनों साइड 35 डिग्री तक, इसे बोलते हैं सब ट्रॉपिकल रीजन। 35 से 45 तक लगभग इसे बोलते हैं टेम्परेट रीजन। टेम्परेट रीजन तो टेम्परेट और सब ट्रॉपिकल रीजन, ये वाला रीजन ज़्यादा ही पहुंच गया, पोल के नज़दीक पहुंच गया ये, लेकिन आप समझ गए होंगे, यानी कि जो ट्रॉपी सब ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन है उसमें ये कल्टीवेट किया जाता है। इसके लिए ड्राई और सनी क्लाइमेट चाहिए, थोड़ा सूखा मौसम होना चाहिए, ज़्यादा बारिश नहीं होनी चाहिए, और सन की जो यानी कि सनशाइन है वो अच्छी होनी चाहिए, सन निकलना चाहिए। कहाँ कहाँ पे होता है देखो इंडिया में तो ये हिमाचल प्रदेश अब कर रहा है, पंजाब में यानी कि सब हिमालयन ट्रैक्ट में होता है, हिमालयन एरिया वहाँ पे जैसे उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर का इलाका है जो नीचे वाला हिमालयन ट्रैक, सिक्किम वगैरह यहाँ पे होता है, और पंजाब वगैरह में कल्टीवेट किया जाता है। इंडिया के अलावा ये ईरान में भी पैदा पैदा होता है, अफ़गानिस्तान में, चाइना में, Pakistan, Iraq, Azerbaijan, Uzbekistan, Turkmenistan और तुर्की में भी होता है ये। नेक्स्ट टॉपिक है न्यू स्टार्ट ट्रीटी। ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है मेनली तो, और जीएस पेपर थ्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है और टू के लिए भी इंपॉर्टेंट है मेंस में। न्यू स्टार्ट ट्रीटी एक ट्रीटी है, संधि है, ये किस किस के बीच में हुई थी? ये रसिया और यूएस के बीच में हुई थी। ये देखो काफ़ी सालों से चली आ रही है, टाइम टू टाइम इसको एक्सटेंड करता रहता है रसिया और यूएस। अभी न्यूज़ में इसलिए आई, एक दो दिन पहले रशियन प्रेसिडेंट हैं जो व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने अपनी स्पीच दी कुछ आधे घंटे की, शायद आपने सुनी हो न्यूज़ में, बहुत कॉमन न्यूज़ में रही थी ये। इसमें उन्होंने कहा कि वो न्यू स्टार्ट ट्रीटी है जो इसको आगे एक्सटेंड नहीं करेंगे, इससे बाहर आ रहे हैं। और ये ट्रीटी यूनाइटेड स्टेट और अमेरिका के बीच में हुई थी, तो इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ये अनाउंस कर दिया इन्होंने। और फ्रांस के बारे में भी कुछ बोला, जैसे फ्रांस के जो किंग राजा हुआ करते थे जो नाइनटीन्थ सेंचुरी में नेपोलियन, आपने वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ा होगा, तो व्लादिमीर पुतिन है जो फ्रांस, सॉरी रसिया के प्रेसिडेंट है, उन्होंने कहा कि फ्रांस के जो किंग थे नेपोलियन, उन्होंने भी एक, एक बार कोशिश की थी रसिया पर अटैक करने की, क्योंकि नेपोलियन जो था ना, नेपोलियन ये 1807 में एक बैटल जीत गया था, और बैटल जीतने के बाद, युद्ध जीतने के बाद इसने एक कॉन्टिनेंटल पॉलिसी चलाई थी। ये देख रहे हो आप, ये है फ्रांस, यहाँ पे ये फ्रांस कॉन्टिनेंटल पॉलिसी चलाई थी नेपोलियन, नेपोलियन बोनापार्ट। तो नेपोलियन ने जो कॉन्टिनेंटल पॉलिसी चलाई थी वो क्या थी, क्योंकि देखो उस टाइम पे फ्रांस और जो यूनाइटेड किंगडम, ये ब्रिटेन है, इन दोनों की बनती नहीं थी। और लेकिन ये जो यूनाइटेड किंगडम है, आप सबको पता है 1750 के लगभग यहाँ पे इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन स्टार्ट हुई थी। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन क्या है? औद्योगिक क्रांति। ये कोई ऐसी क्रांति नहीं जिसमें लोग लड़ रहे हैं, ये है इंडस्ट्री की क्रांति। यहाँ पे नई नई मॉडर्न इंडस्ट्री बनना शुरू हो गई, इसने ब्रिटेन ने स्टार्ट किया ये। और जो हाथों से चीज़ें बनाई जाती थी पहले, अब वो मशीनों, मशीनों से बनाने, मशीन, मशीनों के द्वारा बनाई जाने लगी। तो यही होगा इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, औद्योगिक क्रांति हिंदी में बोलते हैं। तो इस, इसने बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट बनाना शुरू कर दिया और पूरे वर्ल्ड वाइड बेचने लगा, हर एक कंट्री में, यूरोप में, एशिया में, अफ्रीका में, अमेरिका में, बहुत सारी जगह पे बेचने लगा अपना प्रोडक्ट। यानी कि पूरे वर्ल्ड में एक तरह से अपनी कॉलोनी बनाने लगा ये, जैसे गुलाम बना लिया बहुत सारी कंट्री को, इंडिया को भी बनाया। तो फ्रांस नहीं चाहता था कि ये इसकी चीज़ें खरीदे, तो नेपोलियन ने कॉन्टिनेंटल पॉलिसी चलाई। कॉन्टिनेंटल पॉलिसी इसमें यही था कि ब्रिटेन की हम, यानी कि हम का मतलब फ्रांस, कि ब्रिटेन का प्रोडक्ट नहीं खरीदेगा, ब्रिटेन की बनाई हुई कंपनी से प्रोडक्ट नहीं खरीदेगा। और जो फ्रांस के अलाई कंपनी, अलाई कंट्री थे, यानी कि मित्र देश थे जो, उनसे भी मना कर दिया। उस टाइम पे रसिया भी था इसका मित्र देश। अब इन्होंने बंद कर दिया, ठीक है, अलाइज कंट्री थे, लेकिन इन्होंने देखा भाई साहब हमें तो नुकसान हो रहा है, हम जो चीज़ें खरीद रहे हैं हमें तो ज़रूरत है उन चीज़ों की, हम खरीद नहीं पा रहे और हमें सस्ते में मिल रही थी ब्रिटेन से। तो इन्होंने कहा हम नहीं मान रहे भाई साहब आपके कॉन्टिनेंटल सिस्टम को, आप ही मानो। अब बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज़ ने भी, रसिया ने भी मना कर दिया। अब भाई साहब नेपोलियन बोनापार्ट, अब इसको तो गुस्सा आएगा ना, ये किंग की भूमिका निभा रहा है, ये चाह रहा है पूरे कॉन्टिनेंटल सिस्टम ब्रिटेन को हरा के सारी कंट्रीज़ पे राज करूँ, राजा बनूँ, किंग बनूँ, फ्रांस का ही नहीं सारी कंट्रीज़ का। अब ऐसे गुस्सा आया तो ये चला गया भैया रसिया पे अटैक करने। लेकिन ये इसमें इतनी समझ थी नहीं कि रसिया में भाई साहब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है। अब ये सर्दी के टाइम पे गया अटैक करने, इसके सैनिक गए, सर्दी के टाइम पे गया, यहाँ पे माइनस ट्वेंटी, ट्वेंटी तक, माइनस ट्वेंटी तक, ट्वेंटी नाइन डिग्री तक माइनस में टेम्परेचर जा रहा है। अब इसके जो बंदे गए थे भाई साहब, यहाँ पे जाना उस टाइम पे पता है अठारह सौ, ये 1807, 1810, 1815 के लगभग के टाइम की बात है।
अब उस टाइम पे इतने ट्रांसपो-, ट्रांसपोर्टेशन के साधन भी नहीं थे, ऐसा भी नहीं था कि भैया लो फ्लाइट उतारो, एरोप्लेन फाइटर प्लेन यहाँ पे उतार के रख दो, अच्छे अच्छे ऐसे कोट वगैरह भी नहीं थे पहनने के, सर्दी से बचने के लिए इतने डेवलपमेंट भी नहीं था। अब इन्हें जानकारी भी नहीं थी इतनी कि यहाँ पे इतना माइनस में टेम्परेचर हो सकता है। अब ये चले गए यहाँ पे सैनिक, अब सैनिक ठंड से ही मर गए यहाँ पे, बहुत सारे सैनिक, बर्फ़ जम गई उनकी, बहुत सारे यहाँ पे इतना जाने पे इतनी दूरी तय की इन्होंने, भाई साहब गए यहाँ पे इतनी दूरी तय करी, फूड कहाँ से लाएं ये, इतना भोजन कहाँ से लाएं, कुछ लोग भूखे ही मर गए। तो ये जो स्टेप लिया था नेपोलियन ने, ये एक तरह से उसके लिए फेलियर साबित हुआ। और फिर उसने कुछ जो सैनिक बचे थे तो कहा कि भाई साहब अब जो बचे हो अब वापस चलो यहाँ से, रशिया से लड़ना भारी पड़ जाएगा, ये तो बिना लड़े ही हमारी हार हो रही है। तो ये वापस आने लगे। तो ये उस टाइम पे ये भी मैं इसको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि रशिया के जो प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने अपनी स्पीच में ये भी डिस्कस किया। क्यों किया? क्योंकि यूएस है ना, यूएस वो भी यूक्रेन की मदद कर रहा है, उसे कह रहा है कि हम आपको और ज़्यादा हथियार देंगे और अच्छे लंबी दूरी तक तय करने वाले, लंबी दूरी तक मार करने वाले हथियार देंगे। लेकिन रसिया ने ये कहा कि ऐसी भूल कभी नेपोलियन बोनापार्टे ने भी की थी, फ्रांस के राजा ने, कि रसिया पर अटैक करेंगे, रसिया पे की करेंगे। उसी तरह की भूल यूएस भी कर रहा है यूक्रेन की सहायता करके, क्योंकि आप सबको पता है यूक्रेन और रसिया का वार चल रहा है, पिछले लास्ट ईयर से ही फरवरी में अटैक कर दिया था रसिया ने, तो इस वजह से कहा था। तो ये वर्ल्ड हिस्ट्री का टॉपिक आपने नहीं पढ़ा है, थोड़ा मैंने डिस्कस कर दिया, लेकिन फिर भी आप डिटेल में ये इलेवेंथ क्लास की वर्ल्ड हिस्ट्री की एनसीईआरटी है, न्यू एनसीईआरटी, बस वही पढ़ लो आप, वही बहुत है, उसी में ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना आपको, वही आठ दस बार पढ़ लो जब तक याद ना हो अच्छे से, तो उसमें आप डिटेल से डिस्कस कर सकते हो। इस साल पूछा भी जा सकता है मेंस में। तो अब आते हैं न्यू स्टार्ट ट्रीटी, ये है क्या जिससे बाहर निकलना चाहता है रसिया। ये ट्रीटी है जो इसे the new strategic arms reduction treaty भी बोलते हैं, जैसा इसके नाम में आ रहा है आर्म्स रिडक्शन, आर्म्स का मतलब हथियार, रिडक्शन का मतलब आप समझते हो रिड्यूस करना। तो इसमें रसिया और यूएस ने टाइम टू टाइम ये ट्रीटी की थी, बहुत सा-, सालों से चली आ रही है ये, 1990 से पहले भी। तो इसमें ये था, ये फिर एक बार 2021 में की थी और इसमें टर्म ये रखी थी इसे 5 साल तक एक्सटेंड करेंगे, यानी कि 2026 तक थी। इसमें रसिया और अमेरिका ने ये डील की थी कि हम न्यूक्लियर आर्म आगे प्रोड्यूस नहीं करेंगे, यानी कि न्यूक्लियर नाभ के हथियार हैं जैसे एटम बम हो गए, परमाणु बम या आपके हाइड्रोजन बम, इनको ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं करेंगे, जितना हमारे पास जितना कोल्ड वार के टाइम में था उतनी लिमिट रखेंगे, यानी कि यही टारगेट था। जब कोल्ड वार कब स्टार्ट हुआ था, जब 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वार ख़त्म हुआ था, उसके बाद 1990 तक ये चला था, 1991 तक। 1991 तक रसिया और यूएसए के बीच में चला था शीत युद्ध। ये युद्ध ऐसा नहीं था जो तलवारों से या बंदूक हथियारों से लड़ा गया था, ये सिर्फ आइडियोलॉजी की, विचारों की लड़ाई थी अमेरिका और यूएस, सॉरी अमेरिका और रसिया के बीच में। रसिया का नाम पहले यूएसएसआर हुआ करता था, बहुत सारी कंट्री थी इसमें, लेकिन अलग हो गई थी 1991 में, डिसइंटीग्रेशन हो गया था, विखंडन हो गया था रसिया का।
तो यूएस और रसिया के बीच में चला था। यूएस अपनी आइडियोलॉजी, कैपिटलिज्म की आइडियोलॉजी को प्रमोट कर रहा था और ये कैपिटलिज्म का मतलब पूंजीवादी, और यूएसएसआर अपनी आइडियोलॉजी कम्युनिज्म, साम्यवाद को प्रमोट कर रहा था। लेकिन ये रसिया के जब टुकड़े हो गए थे तो रसिया हार गया एक तरह से कोल्ड वार को। तो ये कोल्ड वार ख़त्म हो गया 1991 में जब रसिया का डिसइंटीग्रेशन हो गया। तो इस टाइम पे जितने हथियार इन दोनों कंट्री के पास थे, न्यूक्लियर आर्म्स यानी कि नाभिकीय हथियार, एटम बम, हाइड्रोजन बम, तो वही लिमिट रखनी थी इस ट्रीटी के हिसाब से कि हम ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं करेंगे हथियारों को, उतनी लिमिट रखेंगे। तो ये ट्रीटी थी। अब रसिया इससे बाहर आ रहा है, यानी कि रसिया अब चाह रहा है कि और ज़्यादा बम जो वो बना सकता है, अब ट्रीटी से बाहर आ रहा है तो, तो ये ये ट्रीटी। नेक्स्ट टॉपिक है मुजिरिस। प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है मेनली मुजिरिस। मुजिरिस क्या एक पोर्ट है, एंशियंट टाइम से पोर्ट है, प्राचीन समय से ही एक पोर्ट था। पोर्ट का मतलब बंदरगाह होती है। बंदरगाह आप जानते हो क्या है, जैसे मान लो ये इंडिया है, इंडिया के कोस्टल एरियाज के पास ऐसा यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाए, शिप आके यहाँ पे रुक सके, अपना सामान उतार सकें और यहाँ पे ट्रक वगैरह लारी वगैरह रुक सकें, अपना सामान भर के फिर इंडिया में ले जा सकें। तो इस तरह की फैसिलिटी जो होती है उन्हें बोलते हैं पोर्ट या बंदरगाह कोस्टल एरियाज में। तो ये जो मुजिरिस एंशियंट पोर्ट था एक, इसे मुराचीपट्टनम के नाम से भी जानते थे। कहाँ पे था ये, लोकेशन देख लो आप इसकी, ये केरल के पास था, यहाँ पे केरल के पास था यहाँ पे। तो ये जो केरल है इसने एस्टेब्लिश किया था, ये मेजर सेंटर था स्पाइस के लिए, मसालों का यहाँ पे ट्रेड होता था, एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता था इसके जरिए। एंशियंट पोर्ट था, बहुत ही ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट पोर्ट रहा करता था एंशियंट टाइम में। इसका संगम लिटरेचर में भी मेंशन था। रोमन शिप यहाँ पे आया करते थे और रोमन शिप क्या करते थे, यहाँ पे आके पेपर की ट्रेड करते थे। पेपर मतलब काली मिर्च, जो ब्लैक पेपर होती है उसका ट्रेड किया करते थे, काली मिर्च लिया करते थे यहाँ पे। और रोमन शिप जब आते थे यहाँ पे, यहाँ से तो ये आते थे रोमन शिप यहाँ पे पेपर का ट्रेड किया करते थे और गोल्ड लेके आते थे शिप में भर के, सोने के बदले काली मिर्च खरीदा करते थे। ये देखो बहुत सारे राइटर हैं हिस्ट्री के, जैसे प्लीनी के बारे में आपने पढ़ा होगा, एल्डर, ये राइटर के नाम है, ऑथर हैं ये। इन्होंने कहा था कि अपनी बुक्स में, और एक बुक है पेरिप्लस ऑफ एरिथ्रियन सी, इसके भी ऑथर ने लिखा था अपनी बुक्स में, मतलब इसी बुक का नाम है पेरिप्लस ऑफ एरिथ्रियन सी। इनमें लिखा था कि इस पोर्ट में लगभग जब आते थे रेड सी पोर्ट के जरिए 14 डेज का टाइम लगता था। यहाँ पे देखो इजिप्ट, इजिप्टियन कोस्ट है ये, ये देखो वर्ल्ड मैप यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं, इसमें रेड सी के जरिए आते थे यहाँ पे, ये वाले मैप में देख सकते हो आप, यहाँ से आते थे यूरोपियन, यहाँ पे ट्रेड किया करते थे। ये मुजिरिस पोर्ट है यहाँ पे, तो इस तरह से यहाँ पे ट्रेड किया करते थे आके। तो मुजिरिस पोर्ट का डिक्लाइन कैसे हुआ, ये खत्म कैसे हो गया, पतन कैसे हो गया? तेरह सौ इकतालीस में, थर्टीन हंड्रेड फोर्टी वन में क्या हुआ कि पेरियार रिवर है जो उसका बेसिन, ये इस बेसिन के ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। किस वजह से? यहाँ पे अर्थक्वेक आया, भूकंप आया, जिसकी वजह से फ्लड आया, इसकी वजह से ये मुजिरिस पोर्ट डिक्लाइन हो गया। तो ये थे आज के लेक्चर में टॉपिक।